हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं क्रिया विशेषण के बारे में। तो क्रिया विशेषण को जानने के लिए हम चित्रों को माध्यम बनाते हैं। हमारे सामने चार चित्र हैं। पहले चित्र में रवि प्रतिदिन व्यायाम करता है और दूसरे चित्र में हिरन तेज दौड़ रहा है। और तीसरे चित्र में क्या बताया गया है बच्चों? गोलू बहुत खाता है। और चौथे चित्र में बच्चे बाहर खेल रहे हैं। तो बच्चों, ये जो भी वाक्य हमने पढ़े अभी, इनमें कुछ शब्द ऐसे आए हुए हैं, जैसे प्रतिदिन, तेज, बहुत एवं बाहर। ये क्रिया की विशेषता प्रकट कर रहे हैं। ये सभी शब्द क्रिया विशेषण हैं। इस प्रकार क्रिया की विशेषता प्रकट करने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। आइए अब क्रिया विशेषण के भेद भी जानें। तो बच्चों, क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण और रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अब एक एक करके हम इन चारों भेदों को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कालवाचक क्रिया विशेषण क्या है। जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने या करने के समय का बोध होता है, वह कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाता है। जैसे मम्मी बाजार से अभी आई है, रोहित प्रातः सैर करने जाएगा। तो इन वाक्यों में अभी तथा प्रातः क्रियाओं के समय संबंधी विशेषताएं बता रहे हैं। अतः ये दोनों शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण है। कौन से? अभी और प्रातः, ये कालवाचक क्रिया विशेषण है। कुछ अन्य कालवाचक क्रिया विशेषण शब्द भी हैं, जैसे आज, कल, परसों, कब, अब, दोपहर, सदैव। ये सारे काल बता रहे हैं, यानी कि समय का बता रहे हैं हमें, तो ये कालवाचक क्रिया विशेषण है। दूसरा आता है स्थानवाचक क्रिया विशेषण, अर्थात जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने के स्थान या दिशा का बोध होता है, वह स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे कक्षा में विपुल आगे बैठा और हिमांशु पीछे, सड़क पर दाएं बाएं देखकर चलना चाहिए। इसमें स्थान का पता लग रहा है, आगे और पीछे से, दाएं और बाएं से। तो इनमें जो शब्द आए थे जैसे आगे पीछे दाएं बाएं, क्रियाओं की स्थान या दिशा संबंधी विशेषताएं बता रहे हैं। अतः ये तीनों शब्द स्थानवाचक क्रिया विशेषण हैं। और कुछ स्थानवाचक क्रिया विशेषण शब्द भी होते हैं, जैसे कि ऊपर, भीतर, यहाँ वहाँ, इधर उधर, इस और, ये सारे स्थान के बारे में बता रहे हैं, इसलिए स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। तीसरा है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण।
अर्थात जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के परिमाण या नापतोल का बोध होता है, वह परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाता है। जैसे गायिका ने कई गीत सुनाए, अधिक बोलना अच्छा नहीं होता। तो इन वाक्यों में ये शब्द आए जैसे कई तथा अधिक क्रियाओं की नाप तोल संबंधी विशेषताएँ बता रहे हैं। अतः ये दोनों शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं। और भी परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द होते हैं, जैसे कि थोड़ा, कुछ, बहुत, जितना, कितना, खूब, पर्याप्त आदि। ये सारे क्या हैं? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। चौथा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने की रीति या ढंग का बोध होता है, वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाता है। जैसे अचानक बूढ़े बाबा का पैर फिसल गया, हमें ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए। तो जो ऊपर वाक्य आए हैं उसमें अचानक और ध्यानपूर्वक क्रियाओं के होने की रीति या ढंग बता रहे हैं। अतः यह दोनों शब्द रीतिवाचक क्रिया विशेषण हैं। और भी रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं, जैसे चुपचाप, झटपट, शांतिपूर्वक, नम्रतापूर्वक, धीरे धीरे, तेजी से और अकस्मात। ये सारे रीति के बारे में बता रहे हैं, इसीलिए रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। आइए बच्चों, विशेषण और क्रिया विशेषण में अंतर भी जानें। तो बच्चों, विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, जबकि क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं। एक ही शब्द का प्रयोग विशेषण और क्रिया विशेषण दोनों रूपों में हो सकता है। जैसे उसने अच्छी कविता लिखी, इसमें अच्छी विशेषण है। उसने गाना अच्छा गाया, क्रिया विशेषण, क्योंकि क्रिया से ठीक पहले अच्छा आया। कटोरी में कम सब्जी है या कम विशेषण। रूपाली ने खाना कम खाया, खाया है क्रिया शब्द है और क्रिया से ठीक पहले कम आया तो ये क्रिया विशेषण शब्द बन गया। तो बच्चों, आपको क्रिया विशेषण अच्छे से समझ में आया होगा, ये मुझे पूरी उम्मीद है, लेकिन एक बार आपके अभ्यास के लिए इस अध्याय को हम दोहरा लेते हैं। तो बच्चों, क्रिया की विशेषता प्रकट करने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक तथा रीतिवाचक क्रिया विशेषण। और कालवाचक क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने या करने के समय का बोध होता है, और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के परिमाण या नापतोल का बोध होता है, और रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने की रीति या ढंग का बोध होता है, इसीलिए इसे क्रिया विशेषण कहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, ये अध्याय आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब आपने इसका अभ्यास करना है ताकि आप इसमें दक्ष हो पाएं। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।